आज सीरियल CID घर घर में लोगप्रिय हो चुका है जहां सीरियल में निभाने वाले सभी करदार काफी जादा फेमस हो चुके हैं और इस सीरियल को 21 साल से जादा का वक्त गुजर चुका है लेकिन आज भी CID की लोगप्रिय तब बरकरार है जुस तरीके से CID में समाज में हो किरदार नजर आए उन्हीं में से एक किरदार से फेमस हुए इस्पेक्टर श्रिया भी एक एहम किरदार निभाती हुई नजर आई जिन्होंने अपने किरदार को बखो भी परदे पर उतारा लेकिन आज इनके बारी में सब कुछ आप जानते हूंगे लेकिन क्या आप इन इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई यहीं से पूरी की बात करें इनके अभिने करियर की तो आपको बता दें इन्होंने अपने करियर की शुर्वात 2007 में आए छोटे पर्दे की सीरियल चूना है आसमान से की इस सीरियल में इनके अभिने को काफी पसंद किया गया जिसके बाद इन्हें कई और सीरियल में काम करने का मौका मिला जिनमें बालिका वधु तेरा मुझ से है पहले का नाता कोई बात हमारी पक्की है और मायका जैसे बहतरीन सीरियल शामिल हैं इन सीरियल में उनके अभिने क काफी सराहा गया पर इन्हें सबसे जादा पॉपुलरिटी हासिल हुई सोनी टीवी के पॉपुलर शोओ सियाईडी से जिसमें इन्होंने श्रिया का किरदार निभाया जो की क्राइम स्पॉट पर जाकर क्राइम से जुड़े सबूतों को ढूनती है इस किरदार को इन्होंने काफी अच्छे से निभाया और अपने इस किरदार के जरीए लोगों के दिलों में एक अलग जगह बनाई परवर्तमान में इन्होंने इंडस्ट्री से दूरी बना रखी है और अपने परिवार के साथ खुशाल लाइफ बिता रही है लेकिन अगर बात करें इनके पती के बारे में तो इनके पती का नाम है निशांत गोपालिया जिनसे इन्होंने साल 2011 में शादी की और इनकी ये शादी लफ मैरेज है आज भी दोनों साथ है जहां इस शादी से इन्हें एक बेटा है जिसका नाम है निर्विक गोपालिया जो की काफी छोटा है लेकिन दिखने में बेहद ही क्यूट आपको बता दें इनके पती पेशे से इंजीनियर है और अपनी फिल्ड में काफी सकसफुल भी जहां आज इन दोनों की शादी को 9 साल से जादा हो चुके हैं लेकिन फिर भी इन दोनों में आज भी पहले की तरह प्यार बरकरार है वेल तो आपको CID में श्रिया का किरदार कैसा लगा साथ ही इनके पती और बच्चों से रूबरू होकर आप क्या कहना चाहेंगे आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताईएगा साथ ही ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले